हेलो बच्चों, आज से हम लोग नया चैप्टर देखेंगे और चैप्टर का नाम होगा Coordinate Geometry। ये चैप्टर नंबर सेवन होगा आपकी एनसीईआरटी बुक में क्लास टेंथ का, और NEW NCERT BOOK से हम लोग ये क्वेश्चंस करेंगे सारे के सारे। और इसमें इस वीडियोस में सिर्फ क्वेश्चन कवर करेंगे, क्वेश्चन नंबर वन टू फोर, सिर्फ एक से लेकर चार तक, और बाकी का नेक्स्ट वीडियोस में। पहला जो एक्सरसाइज होगा उसमें सिर्फ डिस्टेंस फॉर्मूला यूज होता है, सिर्फ और सिर्फ क्या यूज होता है, डिस्टेंस फॉर्मूला यूज होता है बस। क्वेश्चन भी देखोगे तो वैसे ही डिस्टेंस पूछेगा सिर्फ। Find the distance between the following pairs of a points, जो भी पेयर्स में दिए हुए पॉइंट्स उसके बीच का दूरी क्या होगा। अगर मान लो डिस्टेंस फॉर्मूला होता क्या है, तो सपोज मान लो एक पॉइंट ए है एक्स वन वाई वन, ठीक है, और दूसरा पॉइंट आपका B x two y two, ठीक है, एक्स टू वाई टू, इस दोनों के बीच का दूरी अगर निकालना है, ए बी बराबर क्या हो जाएगा, under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। मतलब इधर वाले पॉइंट से इधर वाले पॉइंट्स को माइनस करते हैं, एक्स वाले से एक्स को माइनस करेंगे, वाई वाले से वाई को माइनस करेंगे, होल स्क्वायर लगाएंगे और पूरा रूट में हो जाएगा। ये डिस्टेंस फॉर्मूला यूज होता है। टेंथ क्लास में भी इतना ही, इतना ही पढ़ना है। पहला में भी डिस्टेंस निकालना है, तो ये पहला दिया हुआ, दूसरा और ये तीसरा। तो पहला के लिए अगर देखोगे तो फिगर जरूर बनाना, बहुत सारे लोग फिगर नहीं बनाते Coordinate Geometry में, जो गलत है। मेरे अनुसार हमेशा जब भी हम पढ़ाएंगे हमेशा बोलेंगे Coordinate Geometry में फिगर जरूर बनाओ, क्योंकि फिगर बनाओगे तो आपको थोड़ा बहुत व्यू हो जाएगा करना क्या है, और गलतियां होने का चांसेस कम से कम होगा। सपोज ये ए पॉइंट लोगे, पॉइंट दिया हुआ है टू कॉमा थ्री और ये बी पॉइंट दिया हुआ है फोर कॉमा वन, ठीक है। ए बी का अगर डिस्टेंस निकालना है, ए बी बराबर under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का whole square, x two minus x one का whole square, y two minus y one का होल स्क्वायर, जो डिस्टेंस फॉर्मूला है वही यूज करोगे। फिर यहाँ एक्स टू किसके बराबर है, तो पहला वाला एक्स वन वाई वन होगा, दूसरा वाला एक्स टू वाई टू होगा। ये आपका हो जाएगा फोर माइनस टू का whole square plus one minus three का होल स्क्वायर। यहाँ से अगर घटाइएगा, चार में से दो जाएगा तो दो, दो का स्क्वायर, और ये तीन, एक में से तीन जाएगा तो माइनस टू का स्क्वायर, ठीक है। अब ये दो का स्क्वायर चार, दो का स्क्वायर चार, और माइनस का स्क्वायर भी पॉजिटिव ही, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाता है। चार में चार जोड़ेंगे तो आठ आ जाएगा, तो रूट एट हो जाएगा, ठीक है, रूट एट आ जाएगा, और रूट एट का वैल्यू होता है टू रूट टू। डिस्टेंस निकाल रहे हो तो यूनिट जरूर लिखोगे, डिस्टेंस निकाल रहे हो इस कारण क्या लिखोगे, यूनिट जरूर लिखिएगा, टू रूट टू यूनिट। ये टू रूट टू कैसे आया, तो बाई प्राइम फैक्टराइजेशन। आठ का अगर प्राइम फैक्टर निकालोगे, दो से करोगे तो फोर, फिर दो से करोगे तो दो, और फिर दो से करोगे तो वन। तो एट बराबर क्या लिख सकते थे, एट बराबर क्या लिखोगे, बहुत ईजी चीज सिखा रहा हूँ बेसिक से। दो के बदले एक, जिसका पेयर बना वो बाहर, और जिसका पेयर नहीं बना वो रूट में ही रह जाएगा, ठीक है। और उसके बाद सेकंड अगर देखिएगा, ये मैं सिर्फ फिगर मिटा रहा हूँ, ठीक है, ताकि सेकंड बना दे हम आपके लिए।
सेकंड अगर देखोगे तो माइनस फाइव कॉमा सेवन और माइनस वन कॉमा थ्री दिया हुआ है। फिर से डिस्टेंस फॉर्मूला के लिए फिगर जरूर बनाओगे। ए आपका कितना है, माइनस फाइव कॉमा सेवन, और बी किसके बराबर है, माइनस वन कॉमा थ्री, ठीक है। फॉर्मूला लगाओगे उसके बाद डिस्टेंस फॉर्मूला का, ए बी बराबर फॉर्मूला पूरा पूरा लिख लीजिएगा, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ठीक है। X two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। अब यहाँ क्या करेंगे हम लोग, क्या लगाएंगे, एक्स टू किसके बराबर है, तो पहला वाला एक्स वन वाई वन होता है, दूसरा वाला एक्स टू वाई टू होगा। तो एक्स टू आपका माइनस वन दिया हुआ है, माइनस वन, माइनस में ये भी है और फॉर्मूला में माइनस है, देखो अच्छे से, यहाँ माइनस फाइव दिया हुआ है और एक्स के आगे भी माइनस है, वो माइनस होगा माइनस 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 प्लस हो जाएगा, ठीक है। आप ऐसे समझ सकते हो, माइनस वन माइनस और यहाँ माइनस फाइव, ठीक है, स्क्वायर का स्क्वायर, तो ये हमने माइनस वन का माइनस वन लिखा और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है, इसका होल स्क्वायर। इस तरीके से भी आप लिख सकते हो। मैंने यहाँ minus minus plus five direct लिख दिया, होल स्क्वायर का whole square plus y two किसके बराबर है, तो थ्री के बराबर माइनस सेवन का होल स्क्वायर। अब इसको सिर्फ सिंपल सॉल्व करो, सिंपली सॉल्व करो, पांच में से एक जाएगा तो चार, सिंपल चार का स्क्वायर प्लस तीन में से सात जाएगा तो माइनस में जा रहा है, इसका माइनस है तो माइनस फोर का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, सोलह सोलह बत्तीस, ठीक है, सिक्सटीन सिक्सटीन थर्टी टू, और बत्तीस को अगर निकालोगे प्राइम फैक्टर से बाहर, मतलब जैसे सिखाए थे एट वाले वैसे ही two into two into two करके, तो सोलह दूनी बत्तीस होता है, तो फोर रूट टू हो जाएगा। और लास्ट में यूनिट शब्द जरूर लिखोगे, ठीक है, क्योंकि जो डिस्टेंस मेजर कर रहे हो वो किसी ना किसी यूनिट में होगा, मीटर सेंटीमीटर कुछ ना कुछ होगा, यहाँ कुछ भी दिया हुआ नहीं, इस कारण यूनिट सब लिखेंगे बस, ठीक है। ये पहला हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा तो ज़्यादा अच्छा है, तीसरा तो ज़्यादा अच्छा है। उसके लिए क्या करेंगे, थोड़ा सा इसको छोटा और इधर साइड में कर देने के बाद तीसरा बनाते हैं। स्पीकर को फिर से मैं रब कर देता हूँ, ठीक है। तीसरा अगर देखिएगा तो ए बी, ए किसके बराबर है, ए कॉमा बी के बराबर, और बी किसके बराबर है, वो है माइनस ए माइनस, ठीक है। ए बी हो गया, ए कॉमा बी और माइनस ए माइनस बी। अब यहाँ पे अगर ए बी निकालोगे, ए बी बराबर अगेन डिस्टेंस फॉर्मूला सेम ही लिखना है आपको, जैसा इसमें लिखे इसमें लिखे वैसा ही इसमें, पूरे एक्सरसाइज में यही लिखेंगे हम लोग, है कि नहीं है। तो x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ठीक है, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, डिस्टेंस फॉर्मूला रटोगे।
ठीक है, एक्स टू किसके बराबर है, तो माइनस ए के बराबर, एक्स वन किसके बराबर है, ए के बराबर, whole square plus Y two किसके बराबर है, माइनस बी के बराबर, और बी किसके बराबर है, सॉरी वाई वन किसके बराबर है, बी के बराबर। ये किसके बराबर आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस होता है, माइनस माइनस क्या होता है, प्लस, तो ये माइनस टू ए का स्क्वायर हो जाएगा और ये भी आपका माइनस टू बी का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, माइनस का स्क्वायर भी पॉजिटिव, तो दो का स्क्वायर चार, ए स्क्वायर दो का स्क्वायर चार, बी स्क्वायर। ठीक है, इतना। फिर दोनों में चार चार कॉमन ले लोगे, दोनों में चार चार क्या कर लोगे, कॉमन ले लोगे ऐसे, और ये रूट में डाल दीजिए, ये रूट में डाल दीजिए। रूट फोर का वैल्यू क्या होता है, दो, रूट फोर का वैल्यू दो, और ये जो है वो ऐसे ही, और यहाँ यूनिट लिख लोगे। ठीक है, अगर हमसे छूट भी जाएगा किसी वीडियो में तो आप समझोगे सब में यूनिट लिखना है, डिस्टेंस निकालना होगा तो वहां पे आपको यूनिट लिखना ही लिखना है। अब यहाँ कॉमन एरर बच्चे क्या करते हैं, यहाँ पे बच्चे एरर क्या करते हैं, अंडर रूट फोर ब्रैकेट में A square plus B square आया, तो वो क्या करते हैं, फोर के बदले टू लिखते हैं और इस दोनों के बदले ए ए प्लस बी लिख देते हैं, क्योंकि सर स्क्वायर के कारण रूट खत्म, स्क्वायर के कारण रूट खत्म, जो गलत है। होल स्क्वायर रहता तब रूट खत्म होता, सेपरेट सेपरेट स्क्वायर रहे तो रूट खत्म नहीं होगा। ये कॉमन एरर जो है उसको ध्यान दोगे और आप गलतियां नहीं करोगे, है ना, आप गलती बिल्कुल नहीं करोगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर टू। यहाँ पे थोड़ा सा एग्जाम्पल में भी होंगे, इसको मैं अभी फिलहाल करता हूँ थोड़ा सा छोटा। ठीक है, क्वेश्चन देखते हैं पहले। Find the distance between the points zero comma zero and thirty six comma fifteen. इसके बीच का दूरी निकालना है, जीरो कॉमा जीरो मतलब एक पॉइंट आपका जीरो कॉमा जीरो है, दूसरा है thirty six comma fifteen. Can you find, can you now find the distance between the two towns A and B, discuss in section 7.2। तो ये पीछे सेक्शन दिया हुआ था, इस कारण मुझे ये लेके आना पड़ा लिख के। ठीक है, तो ये फॉर्मूला मतलब ये पूरा डाटा पढ़ेंगे और उसके बाद उसका भी डिस्टेंस निकाला जाएगा। तो पहले तो हमको यहाँ से यहाँ तक का जो क्वेश्चन दिया हुआ है उसका डिस्टेंस निकालते हैं। तो डिस्टेंस किसके बीच में निकालना है, जीरो कॉमा जीरो और थर्टी सिक्स कॉमा फिफ्टीन के बीच का। तो ये ए पॉइंट ले लो जीरो कॉमा जीरो और बी पॉइंट ले लो यहाँ, चलो इसी को मिटा दो, यही आपका बी पॉइंट हो जाएगा थर्टी सिक्स कॉमा फिफ्टीन। ठीक है, थर्टी सिक्स कॉमा फिफ्टीन। यहाँ से ई बी अगर निकालना है तो फिर से वही डिस्टेंस फॉर्मूला लगाओगे, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। एक्स टू किसके बराबर है, तो थर्टी सिक्स के बराबर, एक्स वन जीरो ही है क्योंकि पहला वाला एक्स वन वाई वन होगा, दूसरा वाला एक्स टू वाई टू होगा, तो थर्टी सिक्स माइनस जीरो का whole square plus y two किसके बराबर है, फिफ्टीन माइनस जीरो का होल स्क्वायर। अब यहाँ थर्टी सिक्स का, क्योंकि इसको माइनस करोगे थर्टी सिक्स ही आएगा, थर्टी सिक्स का स्क्वायर और ये आपका फिफ्टीन का स्क्वायर, थर्टी सिक्स का स्क्वायर ट्वेल्व नाइन्टी सिक्स और फिफ्टीन का स्क्वायर टू टू फाइव, ऐड करोगे इसके बराबर आ जाएगा 1521, 1521। ये किसका होता है तो 37 के बराबर होता है, ठीक है। लास्ट में यूनिट सब जरूर लिखोगे। तो ये पहला जो पूछ रहा था डिस्टेंस निकालना था 0 0 और 36 15, तो वो तो आ गया 37 यूनिट के बराबर होगा उस दोनों पॉइंट के बीच का दूरी। अब जो हमको नेक्स्ट बोल रहा था, ये मैं फिगर अब मिटा देता हूँ, ठीक है। अब जो बोल रहा था कि सेक्शन 7.2 में जो डिस्कस किया गया उसके बीच का पॉइंट्स डिस्टेंस बताइए। तो यहाँ देखिए, अब आपको दिख रहा होगा अच्छे से, डिस्टेंस फॉर्मूला लिखा हुआ था एनसीईआरटी का बुक में, पेज खोलोगे तो शायद मिल जाएगा, पेज नंबर याद नहीं मुझे। फाइनली यहाँ पे a town, A town and B is located 36 kilometre east and 15 kilometre north of the town A, ठीक है। टाउन ए यहाँ से ऐसे दिया हुआ भी कि ये 36 है और ये आपका 15 kilometre. How would you long to find the distance of town A and A to town B without actually measuring it? बिना नापे, नापो नहीं, बिना नापे आप कैसे बता सकते हो कि इस दोनों के बीच का ए और बी का दूरी क्या होगा। तो आपको एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस का पॉइंट्स पते होंगे। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, ये ए पॉइंट्स आपका यहाँ पे है तो इसका कोऑर्डिनेट ओरिजिन पे है, क्योंकि ये आपका वाई एक्सिस है और ये आपका एक्स एक्सिस है। तो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस मतलब ए वाला जो कोऑर्डिनेट हो जाएगा वो जीरो कामा जीरो हो जाएगा, जीरो कामा जीरो हो जाएंगे। बी वाले में देखा जाए तो बी का कोऑर्डिनेट कैसे लिखेंगे, पहले एक्स बाद में वाई, पहले एक्स बाद में वाई। तो एक्स यहाँ से यहाँ कितना है 36, तो 36। बी मतलब वाई कितना है तो यहाँ से ऊपर वाला देखोगे तो 15, तो 0 0 comma 36 15, same to same distance formula लगाओगे और यही ऐसे निकालेगा तो 37 ही आ जाएगा। फिर से वही डिस्टेंस फॉर्मूला लगाना है, सेम ही आएगा, क्योंकि ए पॉइंट आपका 0 0 आ रहा है और बी पॉइंट किसके बराबर है 36 कॉमा 15 के बराबर। अब कुछ बच्चे बोलेंगे कि सर अगर हमको ए बी ही निकालना है तो पाइथागोरस थ्योरम भी तो लगा सकते हैं, इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर बराबर ए बी का स्क्वायर, एकदम लगा सकते हैं। बट ये Coordinate Geometry का है तो आप पाइथागोरस थ्योरम को यूज नहीं कर सकते हो, डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करना होगा। तो डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करने के लिए सिंपल सा यही आपको मेथड लगाना पड़ेगा, बस यही है। यहाँ लिखा हुआ है you may use Pythagoras theorem to calculate this distance. May use, आप यूज कर सकते हो, लेकिन Coordinate Geometry में आप पाइथागोरस थ्योरम यूज नहीं कर सकते हो, वेरीफाई करने के लिए यूज, यूज कर सकते हो, ऐसे बनाने के लिए यूज नहीं किया जाता है, ठीक है। बढ़ा जाए आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3 में determine if the points 1, 5, 2, 3 and minus two comma minus eleven are collinear. Collinear मतलब क्या होता है कि एक ही लाइन पे तीन या तीन से ज्यादा पॉइंट्स हो। कोलिनियर पॉइंट्स मतलब क्या होते हैं, जैसे मान लो ये लाइन बनाया तो इस पे एक पॉइंट यहाँ, दूसरा पॉइंट यहाँ और तीसरा पॉइंट यहाँ, तीन या तीन से ज्यादा, ऐसा नहीं कि तीन ही, तीन या तीन से ज्यादा पॉइंट्स हो तो ऐसे पॉइंट्स को बोलते हैं कोलिनियर पॉइंट। तो यहाँ भी चेक करना है, डिटरमाइन if the point ये, ये एंड ये आर कोलिनियर, क्या ये कोलिनियर है, तो आपको चेक करके बताना है या नहीं। उसके लिए क्या करोगे, आप एक लाइन बना लीजिए, ठीक है। पहला पे आप ए पॉइंट ले लोगे 1, 5, दूसरा आप बी ले लो। ऐसा जरूरी नहीं है कि ऐसे ही होगा, एकदम रैंडमली जैसे हम लिख रहे हैं सीक्वेंस में उसी तरीके से होगा, आगे पीछे भी हो सकता है। उसका तरीका क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ।
और यहाँ सी ले लीजिएगा minus two comma minus eleven, ठीक है। ए बी सी तीनों पॉइंट लिख दिए। तो सबसे पहले आप ए बी डिस्टेंस निकालोगे, ए से बी का डिस्टेंस निकालोगे, फिर बी से सी का डिस्टेंस निकालोगे और फिर ए से सी का डिस्टेंस निकालोगे। A B B C A C, A और बी के बीच का दूरी, बी और सी के बीच का दूरी और ए और सी के बीच का दूरी, ये पहले तीन निकाल लेते हैं और उसके बाद नेक्स्ट चीजें बताते हैं, कॉन्सेप्ट बताते हैं कि आगे हमें क्या करना होगा। तो सबसे पहले ए बी अगर निकालना है तो ए बी बराबर by using distance formula x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ठीक है। एक्स टू किसके बराबर है, ए बी निकाल रहे हैं, एक्स टू उधर वाला होगा, एक्स वन वाई वन इधर वाला होगा, तो टू माइनस वन का होल स्क्वायर प्लस तीन माइनस पाँच का होल स्क्वायर, ठीक है। ये आ जाएगा वन का स्क्वायर और ये आ जाएगा माइनस टू का स्क्वायर, वन का स्क्वायर वन और दो का स्क्वायर चार, माइनस का भी पॉजिटिव हो जाएगा, ये आ जाएगा रूट फाइव। ये किसके बराबर आ जाएगा, रूट फाइव के बराबर। यूनिट सब जरूर लिखोगे, अगर हमसे छूट भी जाएगा तो भी आप लिखोगे यूनिट। अब बी से सी का अगर डिस्टेंस निकालना है, एक बार क्वेश्चन में फॉर्मूला लिख चुके हैं तो बार बार लिखने की जरूरत नहीं है। एक बार अगर मेंशन कर दिए फॉर्मूला एक ही क्वेश्चन में तो उसी फॉर्मूला को बार बार लिखना जरूरी नहीं है। अगर आप लिख रहे हो तो कोई गलत नहीं है, लेकिन नहीं लिखोगे तो भी चलेगा। तो माइनस टू माइनस टू का होल स्क्वायर, ठीक है, एक्स टू आपका माइनस टू है, वाई एक्स वन जो है आपका टू है, तो माइनस आगे था तो माइनस प्लस माइनस ग्यारह और माइनस थ्री का होल स्क्वायर। यहां से देखिएगा तो ये दोनों करेंगे तो माइनस फोर हो जाएगा और ये करोगे तो माइनस चौदह हो जाएगा, ठीक है। ये चार का स्क्वायर सोलह और इसका स्क्वायर वन नाइन्टी सिक्स, ऐड करोगे दो सौ बारह आ जाएगा। दो सौ बारह अब किसका होता है, दो प्राइम फैक्टर से निकाल के चेक करना पड़ेगा। फिफ्टी थ्री, मतलब ये आ रहा है आपका कितना, टू रूट फिफ्टी थ्री, क्योंकि दो बार दो है तो एक ही दो लिखेंगे बाहर में, और फिफ्टी थ्री का पेयर नहीं है तो वो बेचारा फिफ्टी थ्री ऐसे ही रह जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद निकालोगे ए से सी का दूरी, किसका दूरी निकाल लीजिएगा, ए से सी निकाल लीजिए। X two minus x one, इसमें भी तो माइनस टू माइनस वन का whole square plus minus eleven minus five का होल स्क्वायर, सी आ जाएगा आपका माइनस थ्री का whole square plus minus sixty, minus nine नहीं होगा, सिर्फ नाइन होगा क्योंकि माइनस का भी स्क्वायर पॉजिटिव हो जाता है, और इसका स्क्वायर टू फिफ्टी सिक्स।
दो सौ पैंसठ आ जा रहा है, ठीक है, आया समझ में। अब इसका भी रूट निकालना पड़ेगा तो वो फिर से वही टू सिक्स फाइव, पाँच से करोगे पचास पच्चीस पाँच तीन पंद्रह, तो ये आ रहा है, मतलब बाहर ही नहीं आ रहा है, ये तो आपका बाहर ही नहीं आ रहा क्योंकि एक ही फाइव आ रहा है, एक ही फिफ्टी आ रहा है, बेचारा इतना ही रह जाएगा और कुछ भी नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पे किसी भी मतलब रूल्स क्या होता है कोलिनियर्स के लिए, सम ऑफ एनी टू, मतलब तीन जो निकाले, तीन दूरियाँ जो निकाले A B B C A C, किसी भी दो को जोड़ो, या तो इसको या तो इसको, किसी दो को जोड़ो तीसरे के बराबर आना चाहिए। कोई भी A B plus B C equal to A C या A C plus B C equal to A B या A B plus A C equal to B C, sum of any two is always equal to third, then it is a collinear, तब ये पॉइंट्स कोलिनियर हो जाएंगे। तो ये जो है किसी के बराबर नहीं आ रहा क्योंकि रूट फाइव है, ये टू रूट फिफ्टी थ्री है और ये तो आपका सिर्फ टू सिक्सटी फाइव है, कोई भी पेयर बाहर नहीं आ रहा है और कोई भी लाइक टर्म भी नहीं आ रहा है कि ऐड कर पाए हम। तो यहाँ पे आपके एबीसी जो होंगे वो कोलिनियर नहीं होंगे, नो आंसर हो जाएगा no, they are no not collinear, they are not collinear, ठीक है, मतलब नहीं, ये कोलिनियर नहीं है, टाइप से लिख दीजिए क्योंकि किसी में सम हो ही नहीं रहा है। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं इस सेशन का, वो बहुत ईजी सा होगा। क्वेश्चन क्या है, check whether the point A, मान लो पहला पॉइंट को ए मान लेना, दूसरे को बी, तीसरे को सी, तो A B C are vertices of isosceles triangle. अब आइसोसेलेस ट्रायंगल का प्रॉपर्टी क्या होता है कि कोई भी ट्रायंगल अगर आइसोसेलेस तभी बोलेंगे जब उसका दो साइड इक्वल होगा। Coordinate Geometry में फिगर जरूर बनाओगे हमेशा, ठीक है। तो ट्रायंगल बना लिया, अब इसको प्रूफ करना है कि चेक करना है, सॉरी प्रूफ नहीं करना है, चेक करना है आइसोसेलेस है कि नहीं। आइसोसेलेस का कोई भी दो साइड इक्वल होता है, मतलब ये दोनों साइड इक्वल हो सकता है, ये दोनों साइड, मतलब कोई भी एनी टू साइड इक्वल हो जाए तो आइसोसेलेस हो जाएगा। तो पहला ए फाइव कॉमा माइनस टू ले लोगे, दूसरा बी सिक्स कॉमा फोर और तीसरा C seven comma minus two. A B C point ले लीजिए। अब ए बी का डिस्टेंस अलग निकालो, साइड ए बी का डिस्टेंस अलग, बी सी का अलग और ए सी का अलग। अगर कोई भी दो इक्वल आ रहा है, कोई भी दो साइड इक्वल आ रहा है तो ये आपका आइसोसेलेस आराम से हो जाएगा। पहली बार लिख रहे हैं तो फॉर्मूला जरूर मेंशन करोगे, X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर। अब यहाँ क्या करेंगे, एक्स टू किसके बराबर है, तो ए बी निकाल रहे थे, ए बी निकाल रहे थे, तो बी वाला आपका एक्स टू वाई टू हो जाएगा और ए वाला आपका एक्स वन वाई वन होगा। सिक्स माइनस फाइव का whole square plus four minus, वहाँ यहाँ माइनस है फॉर्मूला में और इसमें भी माइनस है, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। ये चीज़ आप ध्यान दोगे, माइनस रहे फॉर्मूला में माइनस और वहाँ भी माइनस, तो वो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। अब यहाँ माइनस कीजिएगा तो सिक्स माइनस फाइव वन, वन का स्क्वायर और ये आपका सिक्स का स्क्वायर, ये वन और ये थर्टी सिक्स किसके बराबर आ गया, रूट थर्टी सेवन के बराबर यूनिट। ठीक है, ये किसके बराबर आ गया, रूट थर्टी सेवन यूनिट के बराबर आ गया। अब अगेन बीसी निकालोगे, नेक्स्ट वाला साइड बीसी अगर निकाल रहे हो तो वो भी डिस्टेंस फॉर्मूला एक बार लिख चुके हैं फॉर्मूला, तो दोबारा लिखे इसी क्वेश्चन में जरूरी नहीं है। तो सेवन माइनस सिक्स का whole square plus minus two minus four का होल स्क्वायर, तो सात में से छः जाएगा तो एक, एक का स्क्वायर प्लस इसको करेंगे तो माइनस सिक्स का स्क्वायर, फिर से वन का स्क्वायर वन ही, सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स, ऐड करेंगे तो रूट थर्टी सेवन, रूट किसके बराबर, थर्टी सेवन के बराबर आ जाएगा, और यहाँ यूनिट। अब यहाँ से आपको क्या लगेगा कि सर दो साइड तो इक्वल आ गया, ए बी और बी सी दोनों साइड्स क्या आ गए, इक्वल्स आ गए। जैसे इक्वल आ गया तो यही आइसोसेलेस हो गया, नहीं इक्विलेटरल भी तो हो सकता है। अगर हम तीसरा साइड ए से निकालते हैं और वो भी रूट थर्टी सेवन के बराबर आता है तब तो इक्विलेटरल हो जाएगा। तब यहाँ पे हमको तीनों साइड निकालना होगा, जब भी ट्रायंगल होगा ना तो उसका तीनों साइड निकालना, तीनों साइड निकालना, A B B C A C, तभी चेक करके बता सकते हो। कभी भी दो चेक करके कभी नहीं बता सकते कि वो आइसोसेलेस है कि कौन सा ट्रायंगल, क्योंकि यहाँ चेक करना है, इक्विलेटरल भी तो हो सकता है। उसके लिए क्या करेंगे, ए सी अलग से निकालेंगे फिर, ठीक है, इसके नीचे ए सी निकाल लेते, ठीक है, ए सी निकालोगे तो सी से ए को माइनस करोगे तो सेवन माइनस फाइव का whole square plus minus two plus two का होल स्क्वायर, ठीक है, तो ये हो जाएगा सात माइनस पाँच दो का स्क्वायर, और ये जीरो हो जाएगा, ये आपका जीरो हो जाएगा क्योंकि minus two plus two zero हो जाएंगे, तो जीरो, जीरो का स्क्वायर तो जीरो ही होगा बेचारा, ये दो का स्क्वायर चार, और चार का वैल्यू निकालोगे तो दो, दो यूनिट आ गया। ए सी ए सी, इधर में आप ए बी ए बी लिख सकते हो, इसमें बी सी बी सी लिख सकते हो। अब यहाँ से जो आया ए बी जो आया वो किसके बराबर आया, बी सी के बराबर आया, बट ए सी के बराबर तो नहीं है, सिर्फ दो ही साइड इक्वल है, therefore A B C is an isosceles triangle. ठीक है, ए बी सी जो है वो क्या है, आइसोसेलेस ट्रायंगल है। तो इस तरीके से प्रूफ हो गया आराम से, कोई दिक्कत है नहीं। चलो, अगर आपको हमारा सेशन अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताओगे कि आपको सेशन लग कैसा रहा है, ठीक है, क्योंकि वो हमें काफ़ी मोटिवेट करेगा। ठीक है, ऐसे thank you आप सभी को देखने के लिए यहाँ तक, और फिर से वही सेम चीज़ आएंगी, हर बार आएंगी। अगर आपको हमारा सेशन अच्छा लगा है तो प्लीज़ सेशन को क्या करोगे, लाइक कर लोगे, शेयर कर लोगे, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या कर रहे हो यार, चलो जल्दी से पूरा एनसीईआरटी, आरडी शर्मा और पता नहीं क्या क्या चीज़ें देखने के लिए, कंप्लीट टेंथ क्लास की पढ़ाई करने के लिए, ठीक है। और बाकी के लिए जय हिंद, जय भारत, ठीक है, टाटा बाय बाय बच्चों।